तीन ऐसे खिलाडी जो विशवकप 2023 में टीम इंडिया के कफ्तान बन सकते हैं नमश्कार दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में हम ऐसे तीन जुबा खिलाडीयों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो विशव कप 2023 में टीम इंडिया के कप्तान बनने के दावेदार है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर तीन केल राहूल केल राहूल टीम इंडिया के लिए निरंतर अच्छा परदर्शन करते रहे हैं और कई बार उपकप्तान भी बन चुके हैं इसलिए उमीद की जा सकती है कि केल राहूल विशव कप 2023 में टीम इंडिया के कप्तान बन सकते हैं केल राहूल की उमर 28 साल है और इनोंने 26 दिसंबर 2014 को टीम इंडिया के लिए पहला मैच खिला था इशान किशान आईपिल 2020 में बहत्रीन परदर्शन करके अपनी टीम मुंबई इंडियांस को चैंपियन बनाने वाले इशान किशान भी विशे में टीम इंडिया के कप्तान बन सकते हैं इशान किशान अभी सिर्फ 22 साल के है आपको बता दे के इशान किशान 2016今年 विशे में टीम इंडिया की कप्ताने कर चुके हैं नंबर एक रोहीत शर्मा, हिट मैझ रोहीत शर्मा व इंडिया के कप्तान बनने के दोड़ में सक्से आगे हैं रोहित शर्मा इससे पहले कई मौकों पर टीम इंडिया को अपने कपताने में जिता जुके हैं रोहित शर्मा की उमर 32 साल है और इन्होंने साल 2007 में टीम इंडिया के लिए डेब्यू किया था आपको बता देके रोहित शर्मा इपियल में अपनी टीम मुंबई इंडियन्स को पाँच बार चैंपियन बना चुके हैं दोस्तो अगर आपको हमारी जे जानकर यच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक और शेयर जुरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्यूंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यावाद